pitra paksh में भूल कर भी ना करें ये काम, आपके पूर्वज हो जाएंगे नाराज। नंबर एक, pitra paksh में तेल का दान नहीं करना चाहिए। ऐसी मान्यता है कि pitra paksh में तेल का दान करने से आपके पितर आपसे नाराज़ हो सकते हैं। खासकर सरसों के तेल का दान तो भूल कर भी नहीं करना चाहिए। नंबर दो, pitra paksh में यदि आप कपड़े दान करना चाहते हैं तो याद रखें कि दान में सिर्फ नए कपड़े ही दें, अपने पुराने और बेकार कपड़े किसी को भी दान में नहीं दें। साथ ही जूते चप्पल भी दान ना करें, क्योंकि इस तरह का दान करने से व्यक्ति पर राहु दोष और pitra dosh लगता है, जिससे आपकी तरक्की में बाधा पैदा हो सकती है। नंबर तीन, pitra paksh में अन्न का दान करना बहुत ही शुभ माना गया है। साथ ही शास्त्रों में भी कहा गया है कि अन्नदान महादान होता है। pitra paksh में यदि आप भोजन का दान ही चाहते हैं तो अच्छे भोजन का दान करें और किसी को भी अपना जूठा भोजन तो बिल्कुल भी ना दें। pitra paksh में अच्छा और शुद्ध भोजन किसी को करवाने से पितर खुश होते हैं। नंबर चार, pitra paksh में कई लोग बर्तन का दान करते हैं, लेकिन इस बात का ख्याल रखें कि आप लोहे के बर्तन का दान ना करें। लोहे के बर्तन का दान करने से पितर आपसे नाराज़ हो सकते हैं और आप पर pitra dosh लग सकता है, इसलिए स्टील के बर्तन का ही दान करें। नंबर पाँच, pitra paksh के दौरान व्यक्ति को काले रंग के कपड़े किसी को भी दान में नहीं देने चाहिए। pitra paksh में सफ़ेद रंग के कपड़े व्यक्ति को दान में देने चाहिए। सफ़ेद रंग के कपड़े दान करने से हमारे पूर्वज हमसे खुश होते हैं। नंबर छः, pitra paksh के दौरान पूरे पंद्रह दिनों तक पक्षियों को न मारें और न ही सताएं। माना जाता है कि अगर pitra paksh के दौरान कौवे की सेवा करते हैं तो पितृ प्रसन्न होते हैं और सुख समृद्धि का आशीर्वाद देते हैं। नंबर सात, pitra paksh के दौरान पूरे पंद्रह दिनों तक घर में सात्विक माहौल बनाए रखें, यानी कि मांस मदिरा का सेवन बिल्कुल भी ना करें। इससे पूर्वज नाराज हो जाते हैं और उसका सीधा असर आपके वंश पर पड़ता है। नंबर आठ, pitra paksh के दिनों में सिर्फ मांसाहारी भोजन ही नहीं बल्कि कुछ शाकाहारी भोजन भी वर्जित रहता है, जैसे कि खीरा, सरसों का साग, चना इत्यादि। ये सब नहीं खाएं, यह अशुभ माना जाता है। नंबर नौ, pitra paksh के दिनों में पूरे पंद्रह दिनों तक घर में मांगलिक कार्य बिल्कुल भी ना करें, जैसे गृह प्रवेश, मुंडन, जनेऊ इत्यादि, क्योंकि pitra paksh में शोकाकुल का माहौल रहता है, इसलिए इन दिनों में कोई भी मांगलिक कार्य करना शुभ नहीं रहता।
नंबर दस, pitra paksh के दौरान पूर्वज पक्षी के रूप में धरती पर आते हैं। ऐसे में अगर आपके घर को पक्षी आ जाएं तो उसे सताना नहीं चाहिए, क्योंकि मान्यता है कि ऐसा करने से पूर्वज नाराज हो जाते हैं। ऐसे में pitra paksh के समय पशु पक्षियों की सेवा करनी चाहिए। नंबर ग्यारह, pitra paksh के दौरान किसी भी तरह का मांगलिक कार्य नहीं करना चाहिए। शादी, मुंडन, सगाई और गृह प्रवेश जैसे मांगलिक कार्य pitra paksh के समय करने की मनाही होती है। तो ये थे कुछ ऐसे कार्य pitra paksh के दौरान जिसे करने से हम सबको बचना चाहिए। Thanks for watching.